कार्यक्रम देख रहे हैं हमारे सभी दर्शकों को सुषमा का प्यार भरा नमस्कार। दर्शकों, आप देख रहे हैं कार्यक्रम फैमिली काउंसलिंग, इस पे आज हम चर्चा करने जा रहे हैं कोविड का असर और बदलता व्यवहार। इस विषय पर चर्चा करने के लिए, हमारे सवालों के जवाब देने के लिए हमारे स्टूडियो में मौजूद हैं मनोचिकित्सक डॉक्टर सोनिया परियल और काउंसलर श्री नितिन श्रीवास्तव जी। स्वागत है आपका, नमस्कार। अ, सोनिया जी, जैसा कि हमारा आज का जो टॉपिक है कोविड का असर और बदलता व्यवहार, इस विषय से संबंधित जो पहला प्रश्न मैं आपको करूंगी, क्योंकि हम एक ऐसी पीढ़ी हैं जिसने वो समय देखा जो आज तक शायद किसी ने नहीं, नहीं देखा और आगे चले, आगे चलकर ईश्वर करे कोई देखे भी ना।
सही बात।
तो इसका जो असर पड़ा लोगों पे व्यवहारिक रूप से, उसको आप कैसा मानती हैं, सकारात्मक या नकारात्मक?
सुषमा, केवल सकारात्मक नकारात्मक दोनों को एक साथ बोलना थोड़ा कठिन है। मैं ये कहूँगी कि जब पहला वेव आया था, क्योंकि वो पहले वेव के लिए हम लोग कोई भी प्रिपेयर्ड नहीं थे, अचानक आया था।
जी।
इनफैक्ट लॉकडाउन भी कुछ लोगों को उसी दिन पता चला कि आज से ही लॉकडाउन शुरू हो गया।
बिल्कुल, बिल्कुल।
तो उसमें तो बहुत सदमा था, बहुत, क्योंकि बहुत अचानक हुआ था, तैयारी नहीं थी, ना हमारी मेंटल प्रिपरेशन थी, ना लोगों के घर में ना राशन तैयार से ठीक पड़ा था, हर चीज़ बहुत अचानक हुई थी।
हम्म, हम्म। बिल्कुल।
तो उस समय बहुत ज़्यादा स्ट्रेस लोगों में देखा था।
हम्म, हम्म, हम्म।
और सेकेंड वेव तक जब हम लोगों ने इतनी सारी डेथ्स देखी थी, तो लोगों में लॉस ऑफ फैमिली मेम्बर, अपने करीबियों को खो देना और ख़ुद भी जब बीमार होके वो दहशत के फेज़ के थ्रू से गुजरने से हमने अलग टाइप का स्ट्रेस लोगों में देखा था।
जी। हम्म, हम्म। जी। जी।
और अब की बार का जो वेव है, जो थर्ड वेव जब आया, उसमें हम एक अलग ही फेज़ देख रहे हैं कि हम लोग मेंटली तो प्रिपेयर्ड हो गए कि हम कोविड से लड़ सकते हैं, पर बहुत सारे हमारे पास ऐसे परिवार हैं जो सही मायने में अब बहुत ज़्यादा अवसाद से गुजर रहे हैं।
जी। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। बिल्कुल।
एंजाइटी, डिप्रेशन, चाहे वो बुजुर्ग लोग हों, चाहे वो यंग कपल्स हों, चाहे वो छोटे बच्चे हों, सब में हम अलग-अलग प्रकार का प्रभाव उससे देख रहे हैं।
हम्म, हम्म। जी। जी।
सकारात्मक ये था थर्ड वेव तक कि लोगों ने कठिन से कठिन परिस्थितियों को लड़ने को सीखा।
हम्म, हम्म। जी।
ये पॉजिटिव बात थी कि हम लोगों में एक कॉन्फिडेंस आया कि हम कम में रह सकते हैं, हम अनावश्यक खर्च करने की कोई ज़रूरत नहीं है हमें, हमारी अगर बेसिक हमको एक छत और खाना भी मिलता है और हमारे हम जिंदा हैं और हमारा परिवार ही हमारे साथ है, तो वो बहुत भगवान की बड़ी देन है।
बिल्कुल। हम्म, हम्म। हम्म। हम्म, हम्म। हम्म। बिल्कुल।
ये जो रियलिस्टिक एहसास हुआ कि जीवन का क्या सही मायने है, कोविड ने हमको ये सिखाया।
हम्म। जी।
पर नकारात्मक रूप में डेफिनेटली हम लोग एंजाइटी, डिप्रेशन बहुत तेज़ी से बढ़ते हुए देख रहे हैं।
जी।
मनोरोग इतना ज़्यादा बढ़ा इन पिछले तीन सालों में।
जी।
एज साइकाइट्रिस्ट हम लोगों ने क्लिनिक में बहुत सारे छोटे-छोटे बच्चे भी देखे जो इतने चिड़चिड़े हो गए हैं, जो बिल्कुल पढ़ाई में स्कूल जाने को अब रेडी नहीं हो रहे हैं, घर में माता पिता के साथ वो टाइम बिताना नहीं चाह रहे हैं, बिल्कुल मतलब घर से किसी तरीके से निकल जाएं और लोग वेट कर रहे हैं कि स्कूल शुरू हो, और अगर स्कूल जा भी रहे हैं तो वहाँ एडजस्ट नहीं कर पा रहे हैं।
जी। निकल जाए, बिल्कुल।
ये एक बहुत प्रैक्टिकल प्रॉब्लम देख रहे हैं।
बिल्कुल, बिल्कुल। करेक्ट।
और दूसरा जो ग्रुप जो बहुत दुखदाई है और इसके लिए हम सबको कुछ पहल करनी होगी कि जो लोग अकेले रह गए, जिनके लाइफ पार्टनर्स की डेथ हो गई, जो पेरेंट्स जिन्होंने अपने यंग बच्चों को खोया, उनकी लाइफ में जो एक अकेलापन आया है, इकोनॉमिक, आप जानते हो कि आर्थिक रूप से कोविड ने सबकी पीठ मारी है, बहुतों को तोड़ा।
जी। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। जी। बहुतों को तोड़ा है।
हर घर में आज आर्थिक तंगी है, चाहे वो मध्यम वर्ग हो, चाहे वो गरीब वर्ग हो, चाहे बड़े बड़े बिजनेसेस थे वो भी कोलैप्स हुए थे।
जी। हम्म, हम्म। जी।
तो हर लेवल ऑफ लोगों ने आर्थिक तंगी को महसूस करा और उसका दुष्प्रभाव मानसिक संतुलन पे बहुत ज़्यादा हुआ है कि जिन लोगों के पास नौकरी नहीं रही है वो यूथ हमारा नशे की तरफ ज़्यादा चले जा रहा है।
बिल्कुल। जी। हम्म, हम्म।
जो लेडीज़ विधवा हो गई, आप जानते हो कि हमने बहुत यंग मेल लोग ज़्यादा खोए थे सेकेंड वेव में स्पेशली, तो इतनी कम उम्र की लड़कियां बिना लाइफ पार्टनर के, और स्पेशली जो हाउस वाइफ्स थी, उनके ऊपर इतनी जिम्मेवारी आ गई कि अब वो कैसे अपने जीवन को फिर से संभालें, कैसे बच्चों को पालें।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। जी।
और बुजुर्ग लोग जिनके यंग बच्चे चले गए, ये ये एक बहुत दुखदाई स्थिति थी और वर्ल्ड ओवर हुई।
बच्चे। जी। जी।
और हमारे समाज ने इसको बहुत, मैंने उसका उस पर काफ़ी गलत प्रभाव पड़ा।
जी, जी।
तो मानसिक रूप से यस, मेंटल इलनेस बहुत तेजी पकड़ी, anxiety, depression, post traumatic stress disorder, नशे की प्रवृत्ति, ये सब बहुत तेजी से बढ़े पिछले दो सालों में।
जी। हम्म, हम्म, हम्म। जी। जी। नितिन जी, आप तो बच्चों से ही जुड़े रहते हैं, मैं जहाँ तक आपको जानती हूँ, तो आप कहाँ तक मानते हैं ये बच्चों के लिए सकारात्मक था या नकारात्मक?
बिल्कुल। आ, वही बात होगी जैसा Sushma ji, black and white में हम बिल्कुल नहीं ले सकते हैं इस चीज़ को।
हम्म, हम्म।
कई मामलों में बहुत नकारात्मक था। अगर मैं स्कूलिंग सिस्टम से देखूं तो बच्चा दो साल से स्कूल नहीं गया है और फिजिकल एक्टिविटी से दूर है, तो एक बहुत बड़ा रीज़न है, वो बड़ा नकारात्मक प्रभाव है।
जी। जी। हम्म, हम्म।
दूसरा, इसके कारण उसका कंसंट्रेशन लेवल बहुत कम हो गए हैं, क्योंकि स्क्रीन टाइम जो आज हम जिस पे हमारा पूरा स्कूलिंग सिस्टम दो साल से चल रहा है, उसके लिए ना पढ़ने वाला तैयार था ना पढ़ाने वाला तैयार था, और दो साल से पूरी उसी तरीके से स्क्रीन के सामने बच्चा पढ़ाई कर रहा है, तो कंसंट्रेशन लेवल गए।
जी। जी। हम्म, हम्म। बिल्कुल। जी।
Plus practical transfer of learning, online में आप कितना भी एडवांस कर लीजिए, वो प्रैक्टिकल ट्रांसफ़र ऑफ लर्निंग नहीं होती, तो उस तरीके से बड़ा नुकसान हुआ।
hmm, hmm. नहीं होता। जी।
लेकिन क्योंकि बहुत अनसर्टेनिटी में हमने समय बिताया जिसके लिए कोई भी तैयार नहीं था।
जी। जी।
मीन्स आप एक दिन या दो दिन की पॉलिसी बना सकते थे, उससे ज़्यादा पता ही नहीं था कि आगे होने वाला क्या है, कि कब न्यूज़ आ जाएगी कि लॉकडाउन लग गया है, क्या हुआ है।
बिल्कुल।
इन परिस्थितियों में मैंने बच्चों में जो एक चीज़ देखी, बड़ा रेजिलियंस डेवलप हुआ है। मेरे खुद के घर में जब मैं और मेरी वाइफ दोनों कोविड पॉजिटिव थे, मेरे बेटे ने एक महीने तक पूरा घर खुद संभाला है, जो कि अभी मात्र उस समय वो 16 साल का था।
हम्म, हम्म, हम्म। जी।
तो वो एक बहुत रेजिलियंस डेवलप हुआ है बच्चों के अंदर। और एक चीज़ जो कोविड से पहले मैं देख रहा था बच्चों के साथ में, ख़ास तौर पर टीनेजर्स के साथ में, रिश्तों की इम्पोर्टेंस थोड़ी कम होती जा रही थी या परिभाषाएं उनके लिए बड़ी बदलती जा रही थी।
हम्म, हम्म,
कोविड टाइम ने ना उस चीज़ को वापस से ला दिया है पास में कि अब वो रिश्तों की अहमियत समझ पा रहे हैं, लेकिन हाँ, वो समझने के लिए कीमत बहुत बड़ी चुकाई है हमने।
जी। जी। बिल्कुल।
तो दोनों चीज़ें हैं, नकारात्मक भी है और सकारात्मक भी है।
जी। अ, सोनिया जी, जैसे हम हर एज ग्रुप की बात करें, वो बच्चे की बात करें जिसने अभी अपनी शिक्षा दीक्षा शुरू ही करनी थी, ठीक, या वो बच्चा जिसे अपने आगे के करियर की ओर बढ़ना था, अपनी पहली सीढ़ी चढ़नी थी, या फिर वो व्यक्ति जो ऑफिस में अपने परफॉर्मेंस को लेकर टेंशन में है, या फिर वो व्यक्ति जो अपने परिवार को संभाल के एक सूत्र में बांधे रख रहा है, तो क्या ये जो कोविड था इसके इसने उन लोगों पे बहुत ज़्यादा दबाव बनाया अपने ऊपर?
बिल्कुल, कोविड ने बहुत दबाव बनाया, क्योंकि देखिए सबसे जो कम उम्र के बच्चे थे, छोटे बच्चे की समझ-बूझ कम होती है, उसको समझाना भी मुश्किल होता है।
जी। जी। हम्म, हम्म। बिल्कुल।
तो जब मदर फादर खुद तनावग्रस्त हैं तो उनकी मेंटल स्टेट जब खुद ठीक नहीं थी, वो आर्थिक तंगी से गुजर रहे थे कि अब हम कैसे कमाएंगे, बच्चों को कैसे खिलाएंगे, वो वो खुद ही परेशान है, तो छोटे बच्चे को संभालना बहुत ज़्यादा मुश्किल था।
हम्म, हम्म। जी। जी। हम्म, हम्म।
ये देखा गया कि दो साल से कम उम्र के बच्चों पे सबसे ज़्यादा गलत प्रभाव हुआ, क्योंकि जो बॉन्डिंग एबिलिटी थी मदर की, जो मदर या तो प्रेग्नेंट है या उसका बच्चा बहुत छोटा है, वो खुद बहुत टेंशन में थी, वरीड थी हर समय, तो नेचुरली उसका जो पेरेंटिंग स्टाइल था वो गलत था उस समय।
जी। हम्म। जी।
पर आगे जो बच्चे, जो आपने कहा जैसे जो किशोर अवस्था के बच्चे थे, उनके लिए हमने एक बहुत अच्छी चीज़ देखी कि ये बच्चे पहले बिल्कुल सारा टाइम स्कूल में जाते थे, स्कूल के बाद ट्यूशन्स जा रहे थे, ट्यूशन्स के बाद वो अपने दोस्तों में या मोबाइल पे बिजी हैं, तो वो अपने मदर फादर के साथ बहुत कम समय बिता रहे थे।
जी, जी। हम्म। हम्म।
तो हम लोगों ने एक पॉजिटिव चीज़ नोट की थी कि किशोर अवस्था के बच्चे मदर फादर के साथ जब ज़्यादा टाइम स्पेंड करने लग गए तो मदर्स बड़ी खुश थी, क्योंकि वो बहुत सारी चीज़ें अपने बच्चों को सिखा पा रही थी जो वैसे नहीं सिखा पा रही थी, क्योंकि आप ज़्यादा टाइम एक साथ बिता रहे थे।
हम्म। हम्म। जी। बिल्कुल।
तो मेरे पास बहुत सारी मदर्स आई कि अब मेरे हस्बैंड भी घर से काम कर रहे हैं तो एटलीस्ट उनका चेहरा देखने को तो मिल रहा है, बच्चे मेरे साथ किचन में हाथ तो बटा रहे हैं, हस्बैंड भी मेरा हाथ बटा रहा है।
जी। <laughs> जी। जी।
तो ये बहुत मेरे को बहुत प्लस पॉइंट ये लगा था कोविड का, लॉकडाउन का, कि फैमिली ज़्यादा क्लोजर हो गई थी।
हम्म। जी।
पर जिन फैमिलीज में पहले से ही डिस्टर्बेंस था, जैसे कि अगर हस्बैंड अल्कोहलिक था, तो उन फैमिलीज़ के लिए बहुत कठिन समय था, क्योंकि घरेलू हिंसा बहुत ज़्यादा बढ़ गई थी उन हमारे फैमिलीज़ के साथ जिनमें हस्बैंड्स ड्रिंकिंग पैटर्न रखते थे।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो क्योंकि वो घर में थे हर समय, तो वो जो इंटरेक्शंस जो सही नहीं थे, वो ज़्यादा समय आपस में नकारात्मक वे में उनकी इंटरेक्शंस जो हो रही थी, तो नशे की प्रवृत्ति भी आप जानते हो कि बहुत बढ़ गई थी उस दौरान, और नशे की हालत में वायलेंस बढ़ता ही है।
जी। जी। बहुत ज़्यादा। जी।
तो कुछ महिलाओं के साथ बहुत गलत हुआ था उस दौरान, और बच्चे भी ये देख रहे थे।
हम्म।
तो ये एक डोमेस्टिक वायलेंस, ये एक बहुत बड़ी समस्या थी जो उभर के सामने आई कि उसका रिस्क बहुत बढ़ गया था।
जी। हम्म।
बट अदरवाइज ओवरऑल फैमिलीज को बहुत ज़्यादा टाइम, एक क्लोज फैमिली यूनिट को समय ज़्यादा मिल रहा था।
बिल्कुल।
बट प्रॉब्लम जो सर ने भी जो पॉइंट आउट करी कि जो रेजिलियंस था, कुछ बच्चों ने जिम्मेवारी लेना सीखा उस समय और कुछ बच्चों ने फैमिली कनेक्ट बनाने भी सीखे, पर प्रॉब्लम क्या आई, जो बीच के एज के जो बच्चे थे, जो सारा दिन घर में बैठे थे, केवल स्क्रीन टाइम बढ़ गया क्योंकि स्कूलिंग पूरी स्कूल पे हो रही थी, उनको घर के बाहर निकलने का भी मौका नहीं मिल रहा था।
हम्म। जी। जी। जी।
इनफैक्ट आप करंट अगर हमारे ही शहर रायपुर में भी आप देख लें तो फ्लैट सिस्टम बहुत बढ़ गया है, गार्डन्स नहीं है।
जी।
हमारे शहर में गार्डन्स की कमी महसूस हुई क्योंकि कोविड के टाइम बच्चे सारा दिन घर में नज़रबंद, छोटी सी बालकनी है उसमें ना वो खेल सकते थे ना बाहर जा सकते थे।
हम्म। हम्म। जी।
तो ओबिसिटी माने वेट गेन होना, स्क्रीन टाइम और बढ़ गया, और किशोर अवस्था के बच्चे गलत गलत चीज़ें देख रहे थे मोबाइल्स और टीवी पे।
जी। हम्म। हम्म।
मैंने उसका कंट्रोलिंग बहुत मुश्किल हो गया था पेरेंट्स को, क्योंकि उनका एक, एक तो स्क्रीन टाइम बढ़ने से अटेंशन स्पैन कम हो जाता है, चिड़चिड़ापन, गुस्सा सब बढ़ता है, और बाहर खेलने की कोई सुविधा नहीं।
जी। हम्म। हम्म। जी।
इनफैक्ट हाउसिंग का जो सेक्टर है उसके लिए भी एक लेसन लर्न हुआ कि हमको खुले गार्डन्स, पार्क्स हर जगह रखने हैं।
बिल्कुल। जी।
कोविड ने ये भी सीख दी, पॉलिसी चेंजेस में हमको ये भी लाना है कि हर कॉलोनी में गार्डन हो, घर खुले हो, वेल वेंटिलेटेड हो, क्योंकि लोग जब बंद थे छोटे-छोटे घरों में वेंटिलेशन नहीं था।
जी।
हर रूम में डॉक्टर्स लोग हम लोग एडवाइस कर रहे थे खिड़की खुली होनी चाहिए, पर कितने घर थे जिनमें छोटे-छोटे एक घर में पांच-पांच लोग बंद थे, खिड़कियां है ही नहीं कि क्रॉस वेंटिलेशन हो।
जी। हम्म, हम्म। जी।
तो ये सारी चीज़ों ने किशोर अवस्था के बच्चों को एक नया चैलेंज दिया था, क्योंकि वो गलत राह पे भी जा सकते थे और उनकी स्क्रीन टाइम भी बढ़ गई थी और वो गलत चीज़ें देख रहे थे।
जी। हम्म, हम्म। जी।
वेराज जब फेस टू फेस जब वो किसी के साथ खेलते हैं, आउटडोर करते हैं, तो उनमें बहुत सारे ऐसे स्किल्स डेवलप होते हैं जो घर में बैठे नहीं डेवलप हो सकते।
हम्म, हम्म। नहीं डेवलप हो सकते।
तो वो सारा social intelligence, emotional intelligence development वो इम्पेयर होने के रिस्क पे है आज हम लोग, जितने स्कूली बच्चे हैं, और सबसे छोटों पे तो सबसे ज़्यादा प्रभाव पड़ा।
हम्म। जी। जी। जी, जी। नितिन जी, आप क्या कहेंगे इसके लिए?
अ, मैं करियर वाले पार्ट पे ज़्यादा आपके साथ बात करूँगा।
जी।
अ, जो बच्चे जिन्होंने ट्वेल्थ के बाद निकले, राइट, उनके करियर चॉइस की डेफिनेशन पूरी तरह बदल गई है।
जी। जी।
अब ये बच्चा स्टेबिलिटी की तरफ नहीं जाता है, क्योंकि कोविड ने एक चीज़ सिखा दी कि थिंग्स are uncertain, कभी भी चीज़ें बदली जा सकती हैं।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। जी।
तो करियर चॉइस की उसकी परिभाषा में जो पहले वो स्टेबिलिटी ज़्यादा देख रहा था, वो स्टेबिलिटी कम देखता है और पैशन ज़्यादा देखता है, इंटरेस्ट ज़्यादा देखता है और जितना कितने जल्दी मैं ज़्यादा पैसा कमा सकूँ और उसको सेव कर सकूँ।
हम्म, हम्म, हम्म। जी। जी।
ये एक एस्पेक्ट हुआ। दूसरा एस्पेक्ट अगर मैं बताऊँ तो वो लोग जिनकी जॉब चली गई, तो मैंने बहुत सारे लोग ऐसे देखे जो कॉर्पोरेट में काम कर रहे थे और जॉब चली गई।
जी। जी।
जॉब चली गई है तो पैसा तो है नहीं।
जी, जी।
अब वो उस पर दो कैटेगरी के लोग हैं जो ये वेट करते रहे कि यार वापस से चीज़ें ठीक होंगी और मुझे जॉब मिलेगी, वो शायद आज भी जॉबलेस हैं।
जी। जी।
बट इस पर एक बहुत अच्छी कैटेगरी निकल के आई जिन्होंने अपने पैशन को चालू किया। तो मैंने बहुत सारे वीडियोस देखे और न्यूज़ देखी हैं जहाँ पे लोग कॉरपोरेट में काम कर रहे थे, लेकिन अब वो कहीं पे खाने का ठेला लगा रहे हैं।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
कोई एक ग्वालियर में मैंने एक यूट्यूब चैनल पे देखा था कि कॉर्पोरेट एरिया मैनेजर था फार्मा कंपनी के अंदर में, लेकिन अब उसको खाना बनाने का शौक था, बहुत अच्छा पोहा बनाते थे, उन्होंने पोहा चालू किया और अब वो उससे ज़्यादा अर्न कर रहे हैं।
जी, जी। बताइए।
ठीक, एक नए यंग कपल हैं जिन्होंने मिल के, I don't remember the place but आज ही मैंने देखा उसको कि वो मोमोज का ठेला लगा रहे हैं।
हम्म,
तो करियर की जो परिभाषाएं थी कि भैया लोग क्या बोलेंगे, वो इस जनरेशन में मैं टूटते हुए देख रहा हूँ और मैं इसको बहुत अच्छा मानता हूँ, क्योंकि लोग क्या बोलेंगे करके बहुत सारे लोगों ने जीवन में वो नहीं किया जो वो करना चाहते थे।
हम्म, हम्म। जी। ये, ये आप करियर की जब बात ही कर रहे हैं तो मैं आपसे ही जानना चाहूँगी, क्योंकि इसी बीच एनईपी का भी बात मतलब उठी थी।
जी।
तो जब एनईपी आया तो बहुत सारी चीज़ें बदली, अ, कोर्सेज में भी बदलाव आया और बच्चों के पढ़ाने के तरीके में भी, बच्चों को पढ़ाने के तरीके में भी बदलाव किया गया। अभी, अ, उससे पहले जैसे साइंस है या मैथ्स है या कॉमर्स है, ये वाले सेक्शन वाले बच्चे बहुत थे, मतलब हमको सीए बनना है, हमको सीएस करना है, या हमको डॉक्टर बनना है, या हमको इंजीनियर बनना है, इस टाइप का था। लेकिन अभी जो कोविड पीरियड था इसमें IT sector ने बहुत ग्रोथ किया।
जी।
तो क्या करियर में भी, मतलब जो करियर का पॉइंट जो बच्चे करके रखते हैं वो भी चेंज हुआ?
मैम वो पूरी तरह बदल चुका है, राइट।
जी।
तो आप जो doctor, engineer, lawyer, chartered accountant, जो मेरा एक ट्रेडिशनल फॉर्म ऑफ करियर था वो आज it is है और वैसा भी है।
जी।
पहले क्या होता था कि जो नहीं भी करना चाहता था ना उसको भी तुम यहाँ से निकलो पहले, आपको इंजीनियरिंग करो फिर सोचना क्या करना है, ठीक।
जी, जी। जी, जी, जी।
अब वैसा नहीं है।
जी।
मैं आपको एक एग्जांपल देता हूँ, IT से बेटर है आपका सोशल मीडिया और यूट्यूब और इंस्टाग्राम, ये जो आज के टाइम में अवेलेबल है।
हम्म, हम्म।
आज एक बच्चा है क्लास टेंथ में जो कि यूट्यूब चैनल के माध्यम से एक डेढ़ लाख रुपए महीना कमा रहा है और वो बहुत बड़ा क्वालिफाइड नहीं बट अच्छा कमा रहा है।
जी। जी।
अब बच्चे इनको अपना रोल मॉडल बना के देख रहे हैं, तो इनकी करियर के प्रति चुनने के जो पैरामीटर्स हैं वो पूरी तरह बदल चुके हैं।
जी। जी। बदले हैं। अ, कार्यक्रम को हम आगे बढ़ाएंगे लेकिन छोटे से ब्रेक के बाद। दर्शकों, वक्त हो चला है ब्रेक का, मिलते हैं ब्रेक के बाद।
अरे ओ साहबा, कोरोना वायरस से बचने के कितने उपाय रे?
सरदार तीन। अरे साहबा डरो मत रे, बोलो बोलो। सरदार, पहला है लोगों से दूरी बनाए रखना, बार बार साबुन से हाथ धोना या सैनिटाइज करना, और सबसे ज़रूरी है घर पे रहना।
अधिक जानकारी के लिए संपर्क करें स्टेट हेल्पलाइन या 24 घंटे वाली national helpline toll free number 1075।
लापरवाही से बाहर मत फिरो, शेर हो या हीरो हो, सवाल खतरों से खेलने का नहीं, ज़िंदगी का है, या तो खुद का या अपनों का। कोरोना के आगे बलवान भी नहीं टिक पाएगा, पर बचने के उपाय है। समझदारी से घर में रहना, बार बार हाथ साबुन से धोना या सैनिटाइज करना।
अधिक जानकारी के लिए संपर्क करें स्टेट हेल्पलाइन या 24 घंटे वाली national helpline toll free number 1075।
Break के बाद स्वागत है आपका आपके पसंदीदा कार्यक्रम में जिसका नाम है फैमिली काउंसलिंग। आज हम चर्चा कर रहे हैं कोविड का असर और बदलता व्यवहार इस विषय पर। डॉक्टर सोनिया, आपसे जानना चाहूँगी मैं, जब बात बच्चों की ही चल पड़ी है तो ये जो कोविड का पीरियड रहा या चल रहा है, इसमें जो बच्चे अभी टीनेज में जाने वाले हैं, ऐसे बच्चों में एक अलग सा खीज, एक अलग सा चिड़चिड़ापन भी नोटिस किया गया, इसका क्या कारण होगा?
देखिए, हम अगर हम डिवाइड करते हैं कि हम लोगों ने जो किशोर अवस्था के जो बच्चे हैं, स्पेशली जो लड़के हैं, इनमें हम लोग बहुत एग्रेशन बढ़ते हुए देखे हैं।
हम्म हम्म। जी।
क्योंकि क्योंकि बच्चों लड़कों में वैसे भी एग्रेशन थोड़ा लड़कियों के मुकाबले ज़्यादा होता है।
जी।
तो ये बच्चे जब नहीं निकल पा रहे थे घर से बाहर, इनकी आउटडोर एक्टिविटीज़ इतनी लिमिट हो गई थी, तो इनके इनके बिहेवियर में हम लोगों ने नोट करा कि छोटी-छोटी बातों पे नाराज़ हो जाना और उनकी छोटी बात अगर पेरेंट्स तुरंत नहीं फुलफिल कर रहे थे, तो वो डिमांड फुलफिल नहीं होने पे बहुत एग्रेशन दिखा रहे थे।
हम्म हम्म। हम्म हम्म। हम्म हम्म। हम्म। जी।
तो हम लोगों हम लोग पेरेंट्स को ये बताते थे कि आप उनके साथ क्वालिटी टाइम बिताएँ, ताकि बच्चे को समझा सके कि हम इस परिस्थिति को कैसे बेटर हैंडल कर सकते हैं।
हम्म। जी।
आज ये प्रॉब्लम है, आप सच में बाहर नहीं निकल सकते इन इन परिस्थितियों के कारण, और हमें इस समय को कैसे बेटर बिताना है।
जी। जी।
तो पेरेंटिंग स्टाइल्स पे हमको काफ़ी पेरेंटिंग पेरेंट्स की काउंसलिंग करनी पड़ी थी कि वो अथॉरिटेटिव पेरेंटिंग करें, माने बच्चों को एक फर्म वे में एक डायरेक्शन दें, क्योंकि किशोर अवस्था के बच्चे चंचल होते हैं, वो उनको लगता है हम अडल्ट हो गए, हम जो चाहेंगे अगर नहीं हुआ है वहाँ वैसा ही होना चाहिए।
हम्म हम्म। हम्म। जी। जी।
ये एक टीनेज नॉर्मल में भी होता है। कोविड में ये बहुत ज़्यादा हम लोगों ने एग्रेशन बच्चों में देखा।
जी।
लड़कियों के साथ हम लोगों ने देखा गर्ल चाइल्ड जो है अब क्योंकि वो भी, उसको भी इमोशंस अपने शेयर करने की बड़ी इच्छा होती है।
हम्म। हम्म, हम्म।
आप जानते हो कि टीनेज ईयर्स में बच्चे ज़्यादा अपने हम उम्र के साथ समय बिताना चाहते हैं, ना कि पेरेंट्स के साथ, और ये बहुत ज़रूरी भी है।
जी। जी। जी, जी।
तो जब उनको हम उम्र के बच्चे नहीं मिल रहे थे, उनकी जो चिंताएं थी वो इंटरनलाइज कर रहे थे, माने लड़कियां ज़्यादा अपने अंदर में ही चिंताग्रस्त हो रही थी, अपनी फीलिंग्स को एक्सप्रेस नहीं कर पा रही थी, किसी से शेयर नहीं कर पा रही थी।
जी। जी। हम्म, हम्म। जी।
तो इन लोगों में हमने डिप्रेशन ज़्यादा देखा, गर्ल चाइल्ड में एंग्जाइटी डिप्रेशन गर्ल्स में हमने थोड़ा ज़्यादा देखा, और लड़कों में एग्रेशन और एब्यूजिव बिहेवियर, माने छोटी-छोटी बातों पे तोड़-फोड़ करना, नाराज़गी दिखाना, ये हम लोगों ने लड़कों में ज़्यादा देखा।
अच्छा, अच्छा। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। हम्म।
तो ये एक काइंड ऑफ हम लोग को एक कम्युनिकेशन में जो इम्प्रूवमेंट लाना है पेरेंट्स को और एज अ सोसाइटी जो क्वालिटी टाइम हमने अपने बच्चों को देना है कि कठिन परिस्थितियों को आपने कैसे हैंडल करना है, ये एक टीचिंग टाइम था।
हम्म, हम्म। जी। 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 जी।
एंड मेरे ख्याल से कुछ मदर्स और पेरेंट्स ने इस चीज़ को बहुत अच्छे से हैंडल करा और अपनी कनेक्टेडनेस और इम्प्रूव करी।
जी। जी।
पर कुछ जिनके बच्चे कठिन थे पहले से ही, जिनके बच्चों को शुरू से भी प्रॉब्लम था, उन पेरेंट्स को बहुत टाइम देना पड़ा इस सिचुएशन को समझने में और हैंडल करने में।
हम्म, हम्म। जी। जी।
वो आ जाते थे क्लिनिक कि आज वो इतना ज़्यादा एग्रेसिव है कि हम घर में नहीं रख पा रहे, डॉक्टर साहब क्या करें।
जी। जी।
और आप मंदबुद्धि के भी बच्चे आप जानते हैं, जैसे कुछ बच्चों में ठीक से बचपन से ही ठीक से विकसित नहीं थे और वो किशोर अवस्था में आ गए थे।
हाँ। जी। जी।
अब जैसे वो स्कूल जा रहे हैं, मंदबुद्धि के आकांक्षा स्कूल जा रहे हैं, अब उनका स्कूल ही बंद पड़ा हुआ है।
हम्म, हम्म। जी, जी।
तो ऐसे बच्चों की हैंडलिंग बहुत डिफिकल्ट हो गई थी पेरेंट्स को, क्योंकि टीचर्स के पास स्पेशल टेक्निक्स थे कि वो दिन भर कम से कम 6-7 घंटे इन बच्चों के साथ अच्छा टाइम बिता देते थे।
हम्म, हम्म। जी। करेक्ट। हम्म, हम्म। जी, जी।
बट अब वो किशोर अवस्था में भी आ गया है, मेंटली डिसेबल्ड भी है और पेरेंट्स इतने ट्रेंड भी नहीं है कि सारा दिन उसको कैसे हैंडल करें।
जी।
तो उन बच्चों के साथ भी हम लोगों ने बहुत वर्सनिंग देखा था इस टाइम पे, और उन पेरेंट्स में भी बहुत इरिटेशन, स्पेशली मदर्स में डिप्रेशन बहुत बढ़ते हुए देखा था कि वो नहीं मैनेज कर पा रही थी अपना रूटीन कि इस बच्चे को भी संभालूं, घर भी देखूं और सारा दिन हस्बैंड भी है, उनकी डिमांड्स भी पूरी करनी है।
हम्म, हम्म। जी।
तो and she had no domestic help, servants तो थे नहीं, तो लेडीज़ के ऊपर घर का काम प्लस डिफिकल्ट चाइल्ड संभालना, तो स्पेशल एबिलिटीज़ वाले बच्चों में भी हम लोगों ने ज़्यादा एग्रेशन देखा था, उनका मनोरोग बढ़ते हुए देखा था, क्योंकि उनको स्पेशल टीचर्स का हेल्प नहीं मिल पा रहा था।
जी। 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 जी, जी। इन सब बातों में आपने दो चीज़ें कही कि एक तो क्वालिटी टाइम और दूसरा एक आपने कहा था कि आर्थिक संकट। तो आर्थिक संकट, ये जो कोविड पीरियड था इस या चल रहा है, इसमें आर्थिक संकट तो हर किसी के साथ आया। इसको इससे निपटने के लिए, इसको हटाने के लिए माता-पिता दोनों जो हैं वो पूरी तरह से काम पे जुट गए। क्वालिटी टाइम वो उस तरह से नहीं दे पा रहे थे बच्चों को जिस तरह से देना चाहिए। तो इसके लिए क्या करना चाहिए पेरेंट को?
देखिए, क्वालिटी टाइम क्या एक दिन में कहते हैं कि अगर आपने दो घंटे समय, डेढ़ से दो घंटा समय भी बच्चे को क्वालिटी टाइम दिया है तो वो बहुत है।
जी।
और क्वालिटी टाइम एक दिन में नहीं डेवलप होता। अगर आपके बच्चे से कनेक्टेडनेस बचपन से ठीक से था तो अभी भी आप अगर समझ बूझ से उसकी एज के अनुसार आप कम्युनिकेट करते हो, उसकी बुद्धि के अनुसार उसको समझाइश देते हो, तो बच्चा समझ लेता है।
हुँ, हुँ। जी। जी। बिल्कुल।
तो हमें ये नहीं डरना है कि मदर फादर दोनों कमाने में बिजी हैं।
हुँ, हुँ।
आप केवल एक डेढ़ घंटा क्वालिटी टाइम मेंटेन भी रख लें तो वो इनफ है।
हुँ, हुँ। जी।
और जैसे मैंने कहा ना कि जहाँ कनेक्टेडनेस पहले से ही नहीं थी, उन पेरेंट्स को ज़्यादा प्रॉब्लम आई।
जी। जी।
अगर पहले से कनेक्टेडनेस ठीक थी तो वो बच्चे अंडरस्टैंड कर रहे थे कि हाँ मदर फादर हमारे हित के लिए घर से बाहर जा रहे हैं।
जी। जी। जी, जी।
पर जिनमें प्रॉब्लम्स पहले से ही थी बच्चों में, उन पर उनको संभालना थोड़ा डिफिकल्ट हो गया था।
जी। जी।
तो quality time doesn't necessarily mean more time, it means कि आप इवन एक घंटा सुबह शाम कुछ भी एक्टिविटी साथ में करते हैं और बच्चे के साथ आप जेन्युइन सेंस में उसको एक्सक्लूसिवली टाइम देते हैं, it is enough.
ji, ji. जी, जी। hmm, hmm. Hmm, hmm.
It doesn't you आप आठ घंटे वर्किंग पेरेंट्स तो हर घर में पहले भी थे, कोविड से पहले भी थे, तो जो वो, उनका ये नहीं था कि उनके बच्चे नहीं सेटल हुए थे, बल्कि वो बच्चे देखा जाए ज़्यादा डिसिप्लिन में रहते थे, देखते थे कि मदर को आठ बजे सुबह निकल जाना है तो वो भी जल्दी तैयार हो जाते थे, मम्मी आएगी छः बजे थकी हुई आएगी, तो they were used to it पहले भी।
जी, जी, जी। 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 हुँ, हुँ। बिल्कुल।
बट जिनमें नहीं था पहले से कनेक्टेडनेस, उनमें हमने वर्सनिंग देखा।
जी।
तो quality time is something which has to be developed over a period of time, वो एक दिन की बात नहीं है, ये एक ऑन गोइंग प्रोसेस है।
जी। जी। जी, जी।
तो कनेक्टेड बच्चों से रहना और उनके लेवल पे आके समझाइश देना ही हम सब सब सबको सीखना है।
जी। जी। अ, नितिन जी, आपसे पूछ, प्र-, अ, पूछना चाहूँगी कि, अ, ये जो कोविड का असर रहा और इससे जो लोगों के अंदर जो, अ, व्यवहार बदला, इसका असर भविष्य में क्या देखने को मिलेगा?
देखिए, हर लेवल पे आपको इसके चेंजेस देखने के मिलेंगे।
हम्म।
पहली चीज़ देखते हैं कि हस्बैंड वाइफ के रिलेशनशिप के बारे में अगर मैं बात करूँ तो उस पर बहुत ज़्यादा आपको बदलाव देखने के लिए मिलेंगे।
हम्म, हम्म। जी।
इतनी आदत नहीं थी इतने साथ इतनी देर तक एक दूसरे के साथ रहने की, सब अपने एक स्ट्रक्चर में थे, ठीक है, उस स्ट्रक्चर को ब्रेक करके अब आप साथ रह रहे हैं, ठीक।
जी, जी। जी। जी।
तो कुछ लोगों के रिश्ते शायद ख़राब हुए, कई लोगों के रिश्ते बहुत अच्छे हुए, राइट।
जी।
तो एक सकारात्मक बदलाव आपको वहाँ आगे देखने के लिए मिलेगा। और I think जो सबसे अच्छा चीज़ मैंने महसूस करी है इस पर कि एज अ मेल अगर मैं इस बारे में बात करूँ तो वो जो स्पेस एक फ़ीमेल को देनी चाहिए थी, जो शायद हम अननोइंगली नहीं दे रहे थे, वो अब समझ में आया कि नहीं भाई, क्वालिटी टाइम के अंदर में महत्व समझ में आया और रिश्तों में आपकी अपनी एक जगह स्पेस देना, मैं बोलता हूँ एज अ अपने सारे पेशेंट्स को भी कि स्पेस देना चालू करिए।
जी। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। महत्व समझ में आया। <laughs> जी, जी।
जिनके यहाँ टीन एज बच्चे हैं, जो अभी आप बात कर रहे थे क्वालिटी टाइम की, जैसा मैम ने बात करी, अगर आप साथ नहीं हैं लेकिन अगर आपने उसको स्पेस दी हुई है, वो भी एक क्वालिटी टाइम में ही आएगा।
हम्म, हम्म। जी। जी, जी।
और वहाँ पे आप चाहें, अगर आपसे नहीं हो रहा है तो आप प्रोफेशनल हेल्प भी ले सकते हैं, काउंसलर हायर करके टीनेजर के केसेस में आप ये सारी चीज़ें कर सकते हैं।
जी, जी। जी।
दूसरा मैं आता हूँ माँ बाप के जो रिश्ते हैं आ, हम लोग ने ऐसा रियलाइज़ किया कि हम जो 40 45 वाले एज ग्रुप के और इनके जो पेरेंट्स हैं आ, बहुत समय से ना वो रिश्ता
जी। हम्म, हम्म। थोड़ा सा खिंचा। जी, जी, जी।
फॉर्मेलिटी के वाले उस पर ज़्यादा चल रहा हो रहा था, तो अब वो रिश्ता भी बहुत मजबूत हुआ है।
जी। मजबूत हुआ है। आप लोग हमारे स्टूडियो में आए, आपने हमारे दर्शकों को इतनी अच्छी जानकारी दी, उसके लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद।
Thank you.
दर्शकों, कोविड का असर और बदलता व्यवहार, इस विषय पर आज हमने चर्चा की फैमिली काउंसलिंग कार्यक्रम में। अगले कार्यक्रम में हाजिर होंगे किसी और विषय के साथ। तब तक के लिए कीजिए थोड़ी सी प्रतीक्षा, थोड़ा सा इंतजार, स्वीकार कीजिए हमारा नमस्कार।